दोस्तों, आप सभी community tab का ऑप्शन यूज़ करते होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सबको community tab भी मिल गया होगा, और अगर नहीं मिला है तो आप मेरी पुरानी वीडियो आई लिंक पे जाके देख सकते हैं कि कैसे आपको community tab मिलेगा। दोस्तों, community tab का क्या यूज़ होता है आप सभी जानते हैं। community tab एक तरह का टैब है जो कि हमारे चैनल पे अभी यूट्यूब ने सभी को देना शुरू कर दिया है। पहले ये टैग जो चैनल मोनेटाइज होता था तब मिलता था, धीरे धीरे क्राइटेरिया क्या हुआ, 500 सब्सक्राइबर पे मिलना शुरू हुआ, और उसके बाद अब तो खैर यूट्यूब ने सभी को community tab दे दिया है। community tab एक ऐसी जगह होती है दोस्तों जहां पर हम लोग community Post कर सकते हैं। जैसे आप फेसबुक वगैरह में करते हैं ना, वैसे ही अपने चैनल पे आप यहां पर कर सकते हैं। इसका बहुत बड़ा फायदा होता है कि आप अपने ऑडियंस के साथ इंगेज रह सकते हैं। इसके अलावा आप अगर वीडियो नहीं डाल पाते हैं बहुत दिन तक तो आपको जरूरी है कि community Post में आप क्या करें, पोस्ट करते रहें। उससे क्या होता है कि आपके जो पोस्ट हैं वो क्या होते हैं, मिलते रहते हैं आपकी ऑडियंस को, उनको ऐसा नहीं लगता है कि आप बिल्कुल चैनल से आउट हो गए हैं। दोस्तों, तो आज की वीडियो इसी के ऊपर आधारित होने वाली है। दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल पे, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं मेरा चैनल technical classroom 2.0। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कैसे community tab का यूज करते हैं और करते भी हैं तो आपने देखा होगा जब आप community tab में कोई भी फोटो डालते हैं तो आपने देखा है कि वो community tab में जो फोटो होती है वो पूरी तरह से नहीं आ पाती है, क्योंकि आप बहुत सारी एडिटिंग करते हैं। आप क्या करते हैं, सीधा जैसे फेसबुक में वीडियो अपलोड करते हैं, आप community tab में जाते हैं, उसको ओपन करते हैं, वहां पर सेक्शन दिया हुआ है कि आप वहां से उसे क्लिक करते हैं, कोई फोटो चुनते हैं और आप वहां पर डाल देते हैं। पर क्या आपने सोचा है कभी जब वो community tab का फोटो दूसरे व्यक्ति को मिलता है, यानी कि आपके सब्सक्राइबर को मिलता है, तो वो कैसा मिलता है? आप यकीन मानिए आपकी जो फोटो होती है जो आपने community tab में अपलोड करी हुई है वो आधी कट के आती है, मतलब वो पूरी तरह से नहीं आ पाती है। तो आज हम जानेंगे कि क्या एक रेशो होता है community tab में पोस्ट करने का, community tab में आप किस रेशो का फोटो अपलोड करेंगे वो मैं आज आपको बताऊंगा। दोस्तों, मैं जानता हूं आप सभी ने community tab में कभी ना कभी पोस्ट किया होगा। दोस्तों, community tab में पोस्ट करने के लिए सबसे अच्छा होता है कि आप पिक्सल लैब वाली एप्लीकेशन का यूज करें। दोस्तों, आप क्या करते हैं, community Post में जाते हैं और डायरेक्ट आप लोग क्या करते हैं, कोई भी गैलरी से फोटो उठाई और वो डाल दी। फोटो का कोई रेशो नहीं होता। आप समझ सकते हैं कि कोई भी फोटो जो होती है वो तो हॉरिजॉन्टल होती है या वर्टिकल होती है, पर वहां पर जो आपको फोटो डालनी है, पोस्ट डालनी है, वो किस रेशो में डालनी है। तो भाई देखो, सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपने पिक्सल लैब में आना है। बिना एडिटिंग के कभी भी फोटो नहीं अपलोड करना है, आपने इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप बिना एडिटिंग के जब फोटो अपलोड करेंगे तो वो आधी कटी फटी वहां पर आएगी, बैड इफेक्ट पड़ेगा आपके जो सब्सक्राइबर हैं उनके ऊपर। तो दोस्तों, आपने किस रेशियो में लेना है वो मैं बता रहा हूं आपको। आपने भाई क्या करना है कि सबसे पहले पिक्सल लैब पे जाना है। आप पिक्सल लैब पे गए हैं और जैसे ही आप पिक्सल लैब पे जाएंगे तो उसके बाद आप देखेंगे कि वहां पर जहां पर फोटो को हम रेशो नापते हैं, पता ही होगा आप लोगों को। तो रेशो में आपने लेना है, ध्यान से सुनो, रेशो है 800 इंटू एट यानी कि 800 इंटू आठ आपने इसी रेशो का फोटो लेना है और यही रेशो है 800 इंटू आठ सौ, यही रेशो है आपके जो community Post है उसमें फोटो अपलोड करने का। तो दोस्तों I hope कि आपको पता लग ही गया होगा, फालतू ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। ये छोटा सा एक वीडियो था क्योंकि मुझे भी ये किसी मेरे सब्सक्राइबर ने पूछा था कि सर मेरी फोटो जो है बहुत कटी फटी आ रही है, आप कैसे फोटो जो है अपलोड करते हो अपने community Post में, वो बिल्कुल सीधी आती हैं, स्क्वायर में आती हैं। तो दोस्तों यकीन नहीं आ रहा, आप जाके मेरे community Post में देखिए कि कैसे फोटो बिल्कुल स्क्वायर में आ रही हैं। तो आपने क्या करना है, आपने भी pixllab में जाके जब उसका रेशो सेलेक्ट करेंगे तो आपने उसमें पहले से नहीं लिखा हुआ है, उसमें थंबनेल वगैरह सब लिखे हुए आते हैं पहले से। आपने जहां पर वो सेक्शन होता है ना, वहां पर आपने कैसा है कुछ इस तरह से, देखो मैं दिखा रहा हूं आपको, इस तरह से आपने क्या करना है, वो सेलेक्ट करना है और 800 इंटू एट का जो है पोस्ट जो है सेलेक्ट कर लेना है। और आप देखेंगे बहुत ईजिली उसमें एडिटिंग करके आप फोटो को community Post में अपलोड कर सकते हो। दोस्तों दोस्तों अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे ही बहुत मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लेके आने वाला हूं, आता रहूंगा। और जो आप नए यूट्यूबर्स हैं, आप सभी का तो बहुत ही स्वागत है भाई। अपने अपनी प्रॉब्लम्स चैनल के रिगार्डिंग आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मैं उनके ऊपर वीडियो बहुत जल्दी बना दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।